हेलो गाइस, मैं हूं एक Gaon ka Ladka और गाइस जो आज का experiment है वो काफ़ी ज़्यादा अलग होने वाला है हर एक वीडियो से। बेसिकली इसके ऊपर हम कई सारा वीडियो बना चुके हैं। इसका पिछला भी वीडियो में आप लोग देखे होंगे कि एक अनार बम के चारों तरफ हम रख दिए थे, बम मतलब कि सेट कर दिए थे, और जब हम अनार बम को जलाए थे तो सारा बम फूट के हो चुका था ख़त्म। उसी प्रकार से मिर्चा फटाका में भी किए थे और अनार बम में भी अनार बम हम डाल के और वहाँ पे हम अनार बम को जलाने का प्रयास कर रहे थे। तो आज का वीडियो में कुछ अलग करने वाले हैं। आज हम अनार बम में डालने वाले हैं एक चक्री। यहाँ पे बेसिकली करना क्या है, यहाँ इस अनार बम को हम चारों तरफ छेद कर देंगे, उसके बाद हम इसमें अनार मतलब कि चक्री को सेट कर देंगे। अब यहाँ पे ये होगा, जब हम यहाँ पे अनार बम को जलाएंगे तो जब अनार बम पूरी तरह से जल जाएगा तब यहाँ पे देखना ये है कि जब अनार बम को हम जलाएंगे तो क्या चक्री जलेगा या नहीं जलेगा। यहाँ पे एक दो चक्री नहीं होगा, चार पांच चक्री जितना यहाँ पे सेट होगा पूरी तरह से हम सेट कर देंगे। तो यहाँ पे देखना ये है कि जब हम अनार बम को जलाएंगे तो क्या चक्री जलेगा या नहीं जलेगा। तो वीडियो काफ़ी कमाल का होने वाला है। अगर वीडियो पे आप लोग पहली बार आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं कि जब हम अनार बम को जलाएंगे तो चक्री अपने आप जलेगा या नहीं जलेगा एक अनार बम से। क्योंकि यहाँ पे काम सिर्फ अनार बम में भी हो रहा है और यहाँ चक्री ऑटोमेटिक अपने जलेगा इसके थ्रू। तो चलिए देखते हैं क्या होता है, सारा चक्री जलेगा या नहीं जलेगा, अभी आप लोग को हम लाइव प्रूफ बताने वाले। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइज यहाँ पे मेरा पास बहुत सारा चक्री है और एक मेरा पास अनार है। अनार बम तो और है, लेकिन हम एक में ही टेस्टिंग करके आप लोग को दिखाने वाले हैं, क्योंकि एक में ही पता चल जाएगा क्या इसमें काम होता है या नहीं होता है। तो चलिए फटाफट सेट करते हैं यहाँ पे चक्री को। जितना चक्री लेगा, चार पाँच जितना चक्री लेगा हम यहाँ पे सारा सेट कर देंगे। उसके बाद हम अनार बम को जलाएंगे, तब देखेंगे कि चक्री जलता है या नहीं जलता है अनार बम के थ्रू। तो चलिए जल्दी से हम लोग सेट कर देते हैं, उसके बाद फिर आप लोग को दिखाते हैं कि किस प्रकार से हम लोग सेट किए हैं, तब फिर जलाएंगे। तो गाइज यहाँ पे हम पूरी तरह से चक्री को सेट कर दिए हैं अनार बम में। अब यहाँ पे देखना ये है कि जब हम अनार बम को जलाएंगे तो क्या यहाँ पे जो चारों तरफ हम यहाँ पे चक्री लगाए हुए हैं वो जलेगा या नहीं जलेगा। यहाँ पे जितना यहाँ पे सेट होता चक्री उतना पूरी तरह से हम सेट करने का प्रयास किए हुए हैं। अब यहाँ पे देखना ये है कि जब हम ऊपर से जलाएंगे तो क्या ये नीचे जलेगा या नहीं जलेगा। तीन चार वीडियो हम इसके ऊपर बना चुके हैं, सारा में तो सक्सेस हो चुका है। अब ये लास्ट बचा हुआ है, हम इसमें डाले हुए हैं चक्री। चक्री जलता है या नहीं जलता है अभी आप लोग को हम लाइव प्रूफ बताने वाले हैं। तो ये इसको जला के देखते हैं। उससे पहले कि इसका थोड़ा सा व्यू देख लीजिए कि हम लोग काम कैसे किए हुए हैं, तब आप लोग भी ये काम कर सकते हैं अगर आपको इच्छा हो तो। चलिए इसका थोड़ा सा व्यू देख लीजिए, तब तक हम लोग अपना कैमरा वैमरा सेटअप करके रेडी कर लेते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे पूरा काम हो चुका है। अब हम लोग को पता नहीं है कि सारा जलेगा या नहीं जलेगा, चूँकि इसका पहले जितना हम लोग वीडियो बनाए हैं सब में काम किया है। अब देखना ये है कि इसमें काम करता है या नहीं करता है। तो चलिए जलाते हैं और देखते हैं कि इसमें काम करता है सही तरीका से या नहीं करता है।
हेलो? घर
तो गाइज़ यहाँ पे हम चक्री में मतलब कि अनार बम में हम लोग डाले हुए थे चक्री। जिस प्रकार से हम बम डाले हुए थे उसी प्रकार से हम चक्री को, चक्री में डाले हुए थे, मतलब अनार में चक्री को डाले हुए थे। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से हो चुका है, सारा चक्री खत्म हो चुका है। यहाँ पे छः चक्री को हम डाले हुए थे और पूरी तरह से छः चक्री जल के हो चुका है खत्म। आप लोग वीडियो में तो देख ही लिए होंगे कि किस प्रकार से चक्री अपने आप को काम कर रहा था, जिस प्रकार से उसको काम करना है उस प्रकार से अपने आप में काम कर रहा था और जिस प्रकार से हम लोग यहाँ पे सेटअप किए थे उस प्रकार से पूरी तरह से काम कर लिया है। इसके बारे में हम लोग तीन चार वीडियो बनाए हैं। एक बार टिकली पर मतलब कि मिर्चा फटाका डाले थे, एक बार अनार बम डाले हुए थे, एक बार बम डाले हुए हैं। अब हम लोग क्या किए थे कि चक्री को डाल दिए थे। अब यहाँ पे सारा काम हो चुका है। जिस प्रकार से हम लोग सोच रहे थे कि इस प्रकार से काम होता है या नहीं होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। आप लोग भी करके देख सकते हैं। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं ऐसा ही किसी नए कमाल का नए experiment लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।